हेलो स्टुडेंट मैं दोक्तर लाता अगरवार आज हम बीए पार्ट थाड़ एर हिस्ट्री में पेपर बन मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के लॉड कॉर्ण वालिस ने जो कशास्नीक न्याई और सेंगे सम्मद्धे सुधार किये उनकी बाले में हम अध्यान करेंगे लॉड कान वालिस जो 1786 में भारत में गवर्नर जनरल का पद धारन किया और इस इंडिया कंपनी के प्रशासन में जो भी तूटियां थी उनमें उन्होंने सुधार करने का प्रयाद किया हाला कि उनकी नीती भी कंपनी को अधिकादिक आर्थिक लाफ प्राप्त करने के लिए सुधार करना आवश्यप हो गया दे 1786 से 173 में तक भारत में गवर्नर जनरल बन के रहे और पुन्हे 1805 में गवर्नर जनरल बन करके भारत में आई उन्होंने अपने सुधारों को चार भागों में बाटा व्यापरिक संबंदी सुधार प्रशास्निक सुधार न्याइक संबंदी सुधार और भूमी संबंदी सुधार प्रशास्निक सुधारों में उन्होंने कम्पनी के अधिकारों के बेतन कुमें ब्रद्धी कर दी और कुछ अधिकारियों का ऐसे इस्थान अंतरन कर दिया जो भरष्थ अधिकारी थे उन्होंने न्यूक्ति प्रथा को बनकर एक कारेकुशल अधिकारियों की न्यूक्ति की भारत के 35 जिलों को घटा कर उसने 23 जिलों में कर दिया बंगाल के शेत्र को सीमित कर दिया पुलिस विवाग में महत्पुन परिवर्टन किये छोटी छोटी इलाकों को जिले को बात दिया गया और साथ ही प्रती 20 मिल के अंतर पर एक पुलिस थाना इस्थापित किया कानवालिस की यह नीती यह सुदार सबसे महत्पुन और आगे भी इसको महत्ता दी गए थानी के अंदर प्रते थाने में एक दरोगा और एक सिपाही नियुक्त किये गए दरोगा के उपर पुलिस अधिक्षक नियुक्त किया गया जिसकी नियुक्ती जिले के अंग्रेज मजिस्टेट दौरा की जाती थी अंग्रीज मजी स्टेट को जिले में पुलीस के कारिय का निरिक्षन करने का उत्तरदाइत सोपा कलकता में पुलीस प्रशासन की देखरे के लिए एक संचालग भी निउक्ति किया गया जितने भी अधिकारी नियुक्ति किये गए थे वे सभी कानवालिस ने अंग्रेज अधिकारियों को नियुक्ति किया और अंग्रेज अधिकारियों को ही सवतंतर रूप से प्रशासनिक कार्य करने के लिए नियुक्ति दी गई थी व्यापरिक सुधार के अंतरकर उन्होंने एक व्यापर बोर्ड इस्तापित करा और बोर्ड के सदस्यों की संख्या जो 11 थी उसको घटा करके पार्च कर दी गई बोर्ड कलकटा के सर्वोच कांसिल के अधीन कारे करने के लिए काह गया और व्यापरिक केंदर पर जहां कमपनी का व्यापर होता था वहां एक बिटिश रेजिडेंट की नियुक्ती की गई जिसका कादूर व्यापर को उचिस दंग से नियंतित करना तथा होने वाली आई पर नियंतर कर properly करना था कानवालिस ने ठेकेदारों से माल खरीदने की प्रथा पूंतया समाप्त कर दी जिससे भारतिये व्यापारियों को हानी होने लगी उसने भारती जुलाओं की दश्या सुधाने का थोड़ा उपाई भी थोचा और उसने जितना माल खरीदना हुआ उसका पूरा मुल्य पेश्की के तोर पर जुलाओं को दिया जाने लगा रेजिरेंट को आदेश दे दिया गया कि भ्यापार में होने वाले आर्थिक लाब मूल्त है बिटिश कोश में जमा किये जाये साथ में उसने इन दो लापों के अलावर दो प्रशास्निक सुधारों के साथ उसने भारत में बिटिश कंपनी के बढ़ते प्रभाव या भष्टाचार को कम अवश्य किया परंतु उसकी नीती भी कौन बालिस ने कंपनी को अधिक अधिक आर्थिक लाप देना ही था बच्चों हम कल उसके भूमी संबंदी और न्याईक सुधार संबंदी के बारे में अध्यन करेंगे धन्यवाद